इस हफ़्ते हम एमसीएल फंडिंग की रिसीविंग शुरू कर रहे हैं। लेकिन इस हफ़्ते हमने देखा कि सोमवार, मंगलवार, बुधवार तीन दिन त्योहार के कारण किसी भी कार्यालय में कुछ काम ही नहीं हुआ। छुट्टी थी, कार्यालय में कोई नहीं था। तो इसलिए प्रैक्टिकली जो हमने काम इस हफ़्ते किया वो कल किया। आज भी पूरा दिन अवेलेबल अवेलेबल है, कल भी बैंक चालू है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आगे के दो तीन दिन में ये काम पूरा होकर हम रिसीविंग स्टार्ट करें और रिसीविंग के साथ साथ इमीडिएटली उसका डिस्ट्रीब्यूशन और यूटिलाइजेशन भी हमारे पूरे फैमिली के साथ शुरू करें। लेकिन दोस्तों, इसी के साथ एक काम हम करेंगे हमेशा कि कभी भी इसके आगे फंडिंग का कोई भी इशू, कोई भी चैलेंज एमसीएल फैमिली को नहीं होगा, इसका इसका काम, इस तरह का काम हम मिलके करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आते हैं हमारे मुख्य विषय के ऊपर। दोस्तों, अभी जो श्रृंखला हमने शुरू की है, हर श्रृंखला, हर ये पूरी सीरीज हर शुक्रवार जो हम करते हैं, उसका एक नाम एक दिया है हमने, जिसे हम कहते हैं revolution to make India great again. क्योंकि हमारा लक्ष्य है कि हम अपने देश को फिर से दुनिया का सबसे महान देश बनाएँ और इसी लक्ष्य के ऊपर अभी काम करना है और इसको हासिल करना है। दोस्तों, जब से ये मानवता की सभ्यता है, जब से सिविलाइजेशन है, जब से अलग-अलग देश है, ये मानव का इतिहास है, उस इतिहास में more than 90% of the time, 90 का 95% ऑफ द टाइम हमेशा भारत देश दुनिया का सबसे महान देश रहा है। भारत देश सिर्फ सबसे बड़ी इकोनॉमी नहीं था, लेकिन हर क्षेत्र में भारत ने दुनिया का नेतृत्व किया है। ज्ञान हो, विज्ञान हो, तंत्रज्ञान हो, यहाँ तक कि दुनिया के जितने भी विश्वविद्यालय थे वो सभी भारत में थे। और आज भी हम ये कर सकते हैं। आज भी हमारे यहाँ जितने भी रिसोर्सेज चाहिए वो सबसे ज्यादा है। मानो कुदरत ने अपने हाथों से इस देश को बनाया है और हमारा फिर से वही लक्ष्य है कि हम फिर से अपने देश को उस स्थान पर लेके जाए जिस स्थान पर हमारा देश फिर से दुनिया का नेतृत्व करे। और सिर्फ ज्ञान, विज्ञान, तंत्रज्ञान के साथ साथ हर जगह इनोवेशन की शुरुआत शुरुआत हो। और अगर हमें यह हासिल करना है तो हमें इसका ख्याल रखना होगा कि हम हर एक क्षेत्र का, हमारे देश के हर एक क्षेत्र का सर्वसमावेशक हम विकास करें, हम हर एक क्षेत्र की सर्वसमावेशक प्रगति करें। यानी हर इस क्षेत्र में जो भी वहां के रिसोर्सेस हैं उसको मैक्सिमम पोटेंशियल पे डेवलप करें। सिर्फ उस जगह का आर्थिक और सामाजिक विकास ही नहीं, एक नए ऊंचाई पर हर एक रिसोर्सेस को लेके जाए।
और ये पूरी प्रक्रिया जो है, सर्वसमावेशक प्रगति की जो प्रक्रिया है, ये शुरू होगी बिजनेस के बिजनेस के साथ। दोस्तों, बिजनेस व्यापार वो चीज है जिस प्रक्रिया में रिसोर्सेस का हम यूटिलाइजेशन करते हैं, उसको डेवलप करते हैं। बिजनेस वो प्रक्रिया होती है कि जिसके साथ संपत्ति का निर्माण होता है और इस संपत्ति की वजह से हमारे लोगों की जो आर्थिक और सामाजिक परिस्थिति वो बेहतर होती है, एजुकेशन बेहतर होता है। तो इसीलिए अगर हमें अपने देश को फिर से दुनिया का सबसे महान देश बनाना है तो हमें शुरुआत करनी होगी हर प्रदेश में उस बिजनेस के साथ। और दोस्तों, यही हमारा अभी फोकस है। हमारा फोकस है कि हमारे परिवार के उद्योजक जहां जहां है उस क्षेत्र में इमीडिएटली हम इस बिजनेस की शुरुआत करें, हम वहां बिजनेस एक्टिविटी की शुरुआत करें कि जिसकी वजह से फिर ये रेवेन्यू और प्रॉफिट का निर्माण हो। क्योंकि ये वो प्रक्रिया है कि जिस प्रक्रिया में हमारे किसानों को उसका उनका सक्षमीकरण होगा, उनकी अच्छे उनकी अच्छी संपत्ति या उनका अच्छे दाम उनको मिलेंगे। इस प्रक्रिया में हमारे लेवल पे, हमारे गांव में, हमारे तहसील में उद्योजकता का निर्माण होगा, रोजगार का निर्माण होगा, हमारे महिलाओं का सक्षमीकरण होगा। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में हम पूरे क्षेत्र को जो हम चाहते हैं कि सर्वसमावेशक या मैक्सिमम पोटेंशियल तक लेके जाएंगे। लेकिन दोस्तों, इस बिजनेस के लिए जो एक्शन प्लान हमें आज बनाना है, हो सकता है वो एक्शन प्लान बहुत ही सिंपल हो, बहुत ही छोटा हो। इनिशियली जब भी हम ये एक्टिविटी शुरू करेंगे तो एक्शन प्लान बहुत ही सिंपल होगा। एक सिंपल छोटे एक दो एक्टिविटीज के साथ, बिजनेस एक्टिविटी के साथ हम शुरुआत करेंगे और जैसे जैसे इसको करते जाएंगे वैसे वैसे हमारा विजन, वैसे वैसे हमारी क्लैरिटी, वैसे वैसे हमारी डिटेलिंग ये बिजनेस प्लान की बढ़ेगी और अल्टीमेटली हम वहां तक पहुंचेंगे कि हम अपने क्षेत्र का कैसे सर्वसमावेशक विकास कर सकते हैं, कैसे हर हर तरह के रिसोर्सेस की, इंक्लूडिंग ह्यूमन रिसोर्स, इनकी प्रगति कर सकते हैं मैक्सिमम पोटेंशियल के ऊपर, वो डिटेल प्लान हम कर पाएंगे। लेकिन इसकी शुरुआत होगी एक सिंपल सिंपल बिजनेस प्लान की। और जब भी हम कहते हैं कि बिजनेस एक्शन प्लान बनाना है उस क्षेत्र के लिए, तो इसका मतलब क्या है? तो दोस्तों, बिजनेस की जो व्याख्या है वो है कि आप किसी उत्पादन, वो वस्तु हो सकती है, सेवा होती है, उसका निर्माण करते हो और उसे बेचते हो और पैसा कमाते हैं, इसे कहते हैं बिजनेस। तो हम जब कहते हैं कि हमें बिजनेस प्लान बनाना है, इसका मतलब हमें उस प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करना है, हमें उस प्रोडक्ट, उस उत्पादन को आइडेंटिफाई करना है, फाइनल करना है कि हमें ये प्रोडक्ट तैयार करना है और बेचना है और पैसे कमाना है। इतना सिंपल है बिजनेस प्लान। और दोस्तों, ये जो बिजनेस प्लान तैयार करना है, इसके जो सिद्धांत, इसके जो नियम हमने बनाए वो एकदम सिंपल है।
क्लियर है, वो ये है कि हम जो भी प्रोडक्ट बनाए, हमें जो भी उत्पादन बनाए, उस उत्पादन के लिए कंपलसरी रॉ मटेरियल आएगा, वो हमारे किसानों से आएगा। हमारा किसान उसके लिए रॉ मटेरियल बनाएगा। तो जो रॉ मटेरियल किसान बनाते हैं उससे हम क्या प्रोडक्ट तैयार करते हैं। दूसरा, ये प्रोडक्ट कंपलसरी हमारे महिला बचत गट, कुटीर उद्योग, कॉटेज इंडस्ट्री जिसे कहते हैं, या लघु उद्योग, इनके माध्यम से ही बनाएँगे, हमारे गाँव हमारे स्तर पर ही बनाएँगे। और इसकी जो मार्केटिंग करेंगे, इसका जो प्रमोशन करेंगे, वो हम कंपलसरी हमारे गाँव के जो युवा है वही करेंगे। और हम ऐसे प्रोडक्ट बनाएँगे जिन प्रोडक्ट के साथ इमीडिएटली अर्जेंटली आज हमारे लोग जिस प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, एकदम सिंपल प्रोडक्ट के साथ शुरुआत करेंगे, जो प्रोडक्ट कंपलसरी हर फैमिली को, हर परिवार को, हर व्यक्ति को लगते हैं। और आज की तारीख में ऐसे प्रोडक्ट कोई मल्टीनेशनल कंपनी तैयार करके यहाँ हमारे गाँव में या हमारे जगह में बेच रही है। मल्टीनेशनल कंपनी हो, कॉर्पोरेट कंपनी हो, वो ऐसे एकदम जरूरतमंद चीजों को आज तैयार करके बेच रही है और वो सभी चीजें, मैक्सिमम चीजें पेट्रोकेमिकल से बन रही है। यानी ये जो उत्पादन आज बेचे जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, ना ये हमारे कंज्यूमर के लिए, लोगों के लिए अच्छे हैं और ना ही हमारे पर्यावरण के लिए। तो हमें इमीडिएटली जो माल तैयार करना है, जो उत्पादन तैयार करने हैं, जो प्रोडक्ट तैयार करने और बेचने हैं, वो ऐसे प्रोडक्ट होने चाहिए कि जो इमीडिएट नीड है, जो कंपलसरी लोग इस्तेमाल करते हैं और जिनके साथ हम ये पेट्रोकेमिकल के जो भी प्रोडक्ट्स <clears throat> आज जो बाहर की कंपनी आके बेच रही है उनको हम रिप्लेस कर सकें और हमारी इस बिजनेस की शुरुआत हम वहाँ से कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत जरूरी है कि हमारे हर प्रोडक्ट को हम सक्सेसफुली चलाएँ। जो भी बिजनेस हम करें वो सक्सेसफुल करें, क्योंकि सक्सेसफुल करने का मतलब ये होता है कि वो जो उत्पादन है, वो जो प्रोडक्ट है, वो हम तैयार कर रहे हैं, बार-बार तैयार कर रहे हैं, उसको बेचा जा रहा है, एक अच्छी आमदनी हमारी इस पूरे एक्टिविटी में तैयार हो रही है। क्योंकि अगर ये होगा तभी हम किसानों को अच्छे पैसे दे पाएँगे, अगर ये होगा तभी हम लोगों के लिए, युवा के लिए रोजगार का निर्माण करेंगे सस्टेनेबली। ये होगा तभी हम हमारे महिलाओं का सम्मान बढ़ा पाएँगे। तो एक कंपलसरी है कि हम अपने हर इस बिजनेस एक्टिविटी को सक्सेसफुल करें। और दोस्तों, अगर बिजनेस एक्टिविटी को सक्सेसफुल करनी है, अगर हम कोई भी बिजनेस का एक्शन प्लान बनाते हैं, अगर हम कोई भी प्रोडक्ट की सोचते हैं कि हमें ये प्रोडक्ट अभी तैयार करना है और इसके साथ बिजनेस की शुरुआत करना है हमारे क्षेत्र में, तो दोस्तों उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत जरूरी काम हमें करना होगा। और वो काम क्या है? तो हमें एक स्ट्रॉन्ग कस्टमर बेस तैयार करना होगा। स्ट्रॉन्ग कस्टमर बेस, वो लोग, वो कस्टमर जो जुड़े हैं इमोशनली हमारे इस उद्देश्य के साथ।
जिस उद्देश्य के साथ हम ये कर रहे हैं, जो हमारा उद्देश्य है कि हम हमें अपने क्षेत्र को सुजलाम सुफलाम बनाना चाहते हैं, हम हमारे देश को मिलकर दुनिया की सबसे बड़ी महान ऐसी इकोनॉमी, ऐसी संस्था बनाने चाहते हैं। इस इस मिशन के साथ हमारे लोग जुड़ने चाहिए। इस मिशन के साथ जुड़े हुए ऐसे कस्टमर बेस हमें तैयार करनी होगी और ये बहुत जरूरी है। एक बार हमने इस तरह का कस्टमर बेस तैयार किया, किया जो हमारे उस मिशन के साथ जुड़े, तो दोस्तों ये लोग जिंदगी भर हमारे साथ रहेंगे और हमारे उस मकसद को वो पूरा करेंगे। दोस्तों यही कोशिश होती है हर एक कंपनी की, यही कोशिश होती है हर एक कंपनी की वो लोग के वो लोगों को इमोशन के साथ जोड़े। देखो अभी अमेज़न, ये सब जो दुनिया की सबसे बड़ी बड़ी कंपनी है, आप देखोगे कि कभी भी उनकी जो एडवर्टाइजिंग होती है, मार्केटिंग होती है, वो कभी भी टेक्निकल नहीं होती। अमेज़न की जब एड आप देख, देखोगे तो भले ही अमेज़न अच्छी सर्विस देता है, आप अमेज़न का जब अनुभव लोगे तो आपको पता चलेगा वो टाइम पे सब कुछ करता है, अच्छी उनकी सर्विस है। लेकिन जब मार्केटिंग करनी होती तो अपनी सर्विसिंग की मार्केटिंग नहीं करते, वो ये मार्केटिंग करते हैं कि कैसे अमेज़न से वो छोटे छोटे उद्योजकों को और पैसा कमा के दे रहे हैं, उनमें उनके जीवन में खुशियाँ ला के दे रहे हैं। वो अगर कैडबरी की मार्केटिंग आप देखोगे, कैडबरी की एड आप देखोगे तो कैडबरी का जो चॉकलेट है वो बहुत अच्छा है, ओके, लेकिन कैडबरी का चॉकलेट कितना अच्छा है, कितना टेस्टी है, उसकी एड वो नहीं करेंगे। वो इसकी एड करते हैं कि किस तरह कैडबरी के साथ आप अपनी खुशियाँ बांट सकते हो, बेहतर कर सकते हो। तो हमेशा हर कंपनी लोगों को इस इमोशन के साथ जोड़ने की कोशिश करती है, जो बेहद जरूरी है। और दोस्तों ये इसलिए भी जरूरी है कि ये लोग जब किसी कंपनी के साथ, जब किसी ब्रांड के साथ इमोशनली जुड़ जाते हैं तो वो हमेशा जिंदगी भर उनके कस्टमर होते हैं। मर्सिडीज की भी एड अगर आप, आप देखोगे तो वो इनफैक्ट ये जो कंपनियाँ जो होती है ना, ये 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 बताती है कि किस तरह की फीलिंग आपकी होगी जब आप इस प्रोडक्ट्स को आप इस्तेमाल करोगे। तो बेसिकली आपके जो इमोशन या फीलिंग जो है, आप जो महसूस करोगे कि हमारा प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के बाद वो जो वो जो फीलिंग है, वो फीलिंग के ऊपर वो काम करते हैं। उस फीलिंग को इतना स्ट्रांग, इतना तगड़ा बनाते हैं कि आप जब भी वो मर्सिडीज की गाड़ी देखोगे या उसको खरीदने की कोशिश करोगे तो मर्सिडीज हमेशा ये करती है कि आप, आप उसको सिर्फ अनुभव लीजिए तो you will have the best car. वो नहीं बताएँगे कि इंजन इतने सीसी का है या इतने इतने फीचर्स है, वो बताए, वो सिर्फ इसके ऊपर फोकस करेंगे कि आप सिर्फ मर्सिडीज का अनुभव लीजिए, वो बेहद सुखद, सबसे बढ़िया ऐसा अनुभव आपको मिलेगा। आप कोक पीजिए, आप जब कोक खोलोगे तो खुशियाँ खुशियाँ की शुरुआत होगी। तो ये फीलिंग हमेशा उस उन कस्टमर के दिमाग में रहती है और वो, वो कस्टमर हमेशा लाइफ लॉन्ग फिर उस प्रोडक्ट का प्रोडक्ट का रेगुलर या लॉयल कस्टमर बन जाता है। तो दोस्तों इसीलिए ये कंपनियाँ मार्केटिंग भी वैसे ही करती है और इसी के ऊपर ज्यादा फोकस करती है, और हमें भी यही करना है। हमें भी अपने लोगों को इस फीलिंग के साथ, इस, इस इमोशन के साथ जोड़ना है, और ये बहुत जरूरी है। हमें जो काम करना है ना, हमें हमारे किसानों के लिए, हमारे गाँव के लिए, हमारे लोगों के लिए कंपलसरी लॉन्ग टर्म काम करना है। हमें अपने देश को ट्रांसफॉर्म करना है दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी में। तो ये जो जज्बा है, ये सिर्फ एक कोई प्रोडक्ट बेचने के साथ नहीं होगा। ये जज्बा तब पूरा होगा जब हम अपने लोगों को उस मिशन के साथ जोड़ेंगे, और जो मिशन है हमारा फाइव ई मिशन। लोगों को समझना चाहिए कि जो एक्टिविटी हम कर रहे हैं, जो भी काम हम गाँव में कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं कि हमारे किसानों को अच्छे पैसे मिले, उनके वो, वो उनके प्रोडक्ट्स उत्पादन के मार्केटिंग के लिए उनको कहीं जाने की जरूरत नहीं। दोस्तों आज भी 60% से भी ज्यादा लोग भारत के डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारे खेती के ऊपर डिपेंडेंट है। तो जब हम एक काम करेंगे, किसानों को सक्षम करेंगे, खेती अच्छी होगी और कितना बड़ा बदलाव, कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन हम पूरी इकोनॉमी में करेंगे। इस, इस विजन के साथ, इस लक्ष्य के साथ हमें लोगों को जोड़ना है। लोगों को इसके साथ, इस लक्ष्य के साथ जोड़ना है कि हमें अपने प्रदेश में, हमारे इस एरिया में जितने भी लोग हैं जिनको आज रोजगार चाहिए, उनके लिए काम करना है। 100% रोजगार निर्मित करनी है।